देव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं Sadhana Pandey margdarshan पे आपका स्वागत। दोस्तों, मैं बात करने वाली हूँ 10 जुलाई को जो सावन का प्रथम सोमवार पड़ रहा है, उस प्रथम सोमवार पे हमें कौन-कौन से उपाय करना है। देखिए, वैसे तो पूरे सावन मास बेहद ही महत्वपूर्ण होते हैं शिव पूजा के लिए। हम सभी अपने अपने अनुसार भोलेनाथ की पूजा करते हैं, उनको प्रसन्न करने का प्रयास करते हैं और है भी महत्वपूर्ण। पूरे सावन मास हम भोलेनाथ की जिस प्रकार चाहे पूजा पाठ कर सकते हैं। लेकिन यदि आप पूरे साल किसी विशेष मनोकामना के लिए परेशान रहे हैं, मतलब एक शब्द में कहूँ तो ऐसी कोई समस्या ही नहीं है जो इस सावन मास के इस उपाय को करने से दूर न हो। तो बेहद महत्वपूर्ण है ये उपाय। और क्या करना है तो देखिए, आठों सोमवार सावन के जो आठ दिन विशेष पड़ रहे हैं, तो आठों सोमवार में आपको महादेव की आराधना कैसे करनी है। वैसे कहूँ तो एक चीज़ आपको बता दूँ कि पहले सोमवार से प्रारंभ करके और पूरे आठों सोमवार तक, यानी कि जो ये आठ सोमवार पड़ रहे हैं, इसके बीच के सिर्फ सोमवार सोमवार नहीं, इस बीच के दिनों में भी आप ये उपाय करते हैं तो बहुत शीघ्र आपकी मनोकामना पूर्ण होती है। लेकिन किसी कारण से आप नहीं कर पाते हैं तो सिर्फ आठ दिन, यानी कि जो ये आठ दिन अधिक मास के और सावन मास के पड़ रहे हैं, उसमें भी आप ये काम करते हैं तो निश्चित रूप से आपका कार्य पूर्ण होता है। और रही बात ये कि जैसे कि मैं कुछ कह रही हूँ आपसे कि कुछ अधिक दिनों के लिए कर लीजिए, तो एक चीज़ आप हमेशा समझिएगा, मतलब एक एकदम देसी कहावत आपसे कहती हूँ कि जितना गुड़ डालेंगे उतना मीठा होगा। भगवान के प्रति भक्ति, श्रद्धा, आस्था ये ऐसी चीज़ है ना कि यदि आप रखते हैं तो निश्चित रूप से आज नहीं तो कल उसका परिणाम आपको निश्चित रूप से मिलता है। तो कभी भी इस बात को लेकर संदेह में मत पड़िए कि कितना और कैसे पूजा किया जाए। फिर भी उनके लिए बताती हूँ जो हमेशा मंदिर नहीं जा पाते हैं, तो मात्र आठ दिन, ये अधिक मास के चार और चार सावन के, इस सोमवार में भी आप कर लेते हैं तो आपकी मनोवांछित इच्छा पूर्ण होती है। एक बार बता भी देती हूँ, जिन दंपति की संतान नहीं है, बहुत साल हो गया है, डॉक्टर भी कोई खास बता नहीं रहे हैं कि क्यों नहीं हो रहा है, जिन बच्चों के विवाह में विलंब हो रहा है, सरकारी नौकरी नहीं मिल पा रही है, अपना घर जिनका नहीं बन पा रहा है, देखिए ये दर्द भी कम नहीं है, जिनका अपना घर नहीं है वो अपने घर के लिए दर दर भटकते हैं, लाख प्रयास करते हैं, ऐसा नहीं हो पाता है, कर्ज बहुत अधिक बढ़ता जा रहा है, धन प्राप्ति नहीं हो रही है कि कर्ज उतारा जाए, रोग से मुक्ति नहीं हो पा रही है, तो आप लोग क्या करें। अब एक बार फिर बता देती हूँ, वैसे तो मैंने बताया है लेकिन फिर एक बार आपको बता देती हूँ कि यदि आप पहले सोमवार से शुरू करके और अधिक मास के मिला करके और अंतिम सोमवार तक आप पूरे दिन इस उपाय को करते हैं तो निश्चित रूप से दोस्तों आप पूरे साल ना हर चीज़ को लेकर के परेशान हो रहे हैं, रो रहे हैं, गिड़गिड़ा रहे हैं, मेरा ये काम नहीं पूरा हुआ, मतलब किचकिच मची हुई है सबके बीच, ये किचकिच समाप्त हो जाएगी। यदि आप विश्वास से करने लगे तो सब कुछ, जीवन के सब कुछ आप पा सकते हैं। मेरे शब्द पे गौर करिएगा, सब कुछ मतलब सब कुछ। करना क्या है, चलिए उस तरफ बात करते हैं। लेकिन दोस्तों एक चीज़ और कहना चाहूँगी, वीडियो अच्छी लगे तो आप एक लाइक ज़रूर किया करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो इस तरह की जो शुद्ध सात्विक जानकारियाँ हैं वो आप तक पहुँचती रहेंगी।
और इंस्टाग्राम, फेसबुक मुझे फॉलो करना चाहें तो कर सकते हैं। जो नंबर आप देख रहे हैं इस पर कुंडली दिखाने के लिए मुझसे परामर्श कर सक, ले सकते हैं। देखिए, पहली चीज़ मैं बताती हूँ कि जिन दंपति की संतान नहीं है वो क्या करेंगे, उनके बारे में हम बात करते हैं। देखिए, आपकी संतान नहीं है तो 10 तारीख को सावन के पहले सोमवार को आपको जाना है महादेव जी के मंदिर। कोशिश करिएगा पति पत्नी दोनों जाएं और ये प्रयास आपको रखना है कि पति पत्नी दोनों जाएं और थोड़ा आप लोग शुद्ध केसर ले लीजिए और इसको दूध में मिला लीजिए। दूध कितना होना चाहिए तो कम से कम सवा लीटर होना चाहिए। और इसे लेकर के आप किसी भी शिव मंदिर में जाइए और शिव मंदिर में आप इस दूध को चढ़ाते हुए महादेव से अपनी इच्छा करिए। कोशिश तो यही रहे कि दूध दोनों पति पत्नी दोनों एक ही लोटे से हाथ पकड़ करके और आप दोनों चढ़ाएं और बाबा से ये प्रार्थना करें कि बाबा हमारा संकट दूर करो, हमने सारे इलाज कराया, सब कुछ कराया, अब आपकी शरण में हूँ बाबा, अब हमारी समस्या दूर करिए, हम निराश हैं, हम हताश हैं और अब आप ही हमारे सब कुछ हो। ऐसी प्रार्थना करिएगा दोस्तों, विश्वास मानिए आपकी कामना शीघ्र बाबा सुनेंगे। कोई बहुत बड़े ज्योतिर्लिंग में जाने की भी आवश्यकता नहीं है। मन चंगा तो कठौती में गंगा, एक छोटा सा मंदिर भी आपकी कामनाओं को पूर्ण कर देता है। अब उनकी बात करते हैं जिनके विवाह में विलंब हो रहा है। बहुत ज़्यादा समस्या है विवाह की भी, विशेषकर जो बच्चे महानगरों में हैं उनके विवाह की समस्याएं मैं आजकल ज़्यादा देख रही हूँ। अधिकांशतः जब कुंडली दिखाया जाता है तो बच्चों के विवाह में, मतलब मेरा एक अनुभव है, हो सकता है ये अनुभव गलत भी हो मेरा, लेकिन मैं जब कुंडली देखती हूँ तो उनकी समस्या ज़्यादा होती है। जो मेट्रो सिटीज़ में रहते हैं उनकी समस्या ये है कि उनके बच्चों के विवाह में बहुत विलम्ब होता है। विशेषकर जो लोग गाँव वगैरह से जुड़े हुए हैं उनको तो जल्दी रिश्ते मिल जाते हैं, ये चीज़ें आसान हो जाती हैं। वो लोग क्या करें, तो अब आप लोग एक काम सुनिए, आप लोग क्या करिए कि आप लोग एक बड़ा सा एक पात्र ले लीजिए, तांबे का पात्र ले लीजिए, बड़ा सा का मतलब कि बड़ा लोटा ले लीजिए, उसमें थोड़ा सा काले तिल डालिए और काले तिल डालकर थोड़ा केसर डालिए। ये दोनों चीज़ें मतलब एक साथ मिला करके और शिवलिंग पे चढ़ाइए। मन में तो यही आएगा कि दोनों एक साथ क्यों क्यों चढ़ाए हम। कभी कभी देखिए होता है कि शनि के कारण भी आपके विवाह में विलंब हो, हो जाता है। जब आपके केंद्र में शनि होते हैं तो बच्चों के विवाह में निश्चित रूप से विलंब आता है, वो समस्या दूर होगी, बृहस्पति मजबूत होते हैं। तो वैसे तो देखिए मैं बार बार कह रही हूँ कि आप ज़्यादा से ज़्यादा पूजा करिए, दस दिन पाँच दिन उपाय करके आप उम्मीद मत लगा लीजिए, क्योंकि बाबा भी बहुत परीक्षा लेते हैं, बहुत परीक्षा लेते हैं, लेकिन जब देते हैं ना तो सच में जो छप्पड़ फाड़ के आपने शब्द सुना है ना, छप्पड़ फाड़ के देते हैं, तो सच में छप्पड़ फाड़ के देते हैं, विश्वास करिए। तो ये डाल करके आप हर सोमवार चढ़ाइए, प्रयास करिए कि सावन के हर दिन मंदिर जाए और इस उपाय को करें। लेकिन आप नहीं जा सकते तो घर में हम सबके शिवलिंग होता है, तो आप सोमवार सोमवार को मंदिर में जाइए और बाकी दिन आप ये उपाय अपने घर के शिवलिंग पे करिए। यदि घर में भी शिवलिंग आपने नहीं रखा है तो पार्थिव शिवलिंग, मिट्टी का शिवलिंग बना लीजिए और उन पे पूजन कीजिए। मिट्टी का शिवलिंग बनाने की सारी विधि हमने चैनल पे डाली है, कब विसर्जन करें, क्या करें, तो एक बार आप लोग वो वीडियो चेक कर लीजिएगा। पार्थिव शिवलिंग कैसे बनाए, विसर्जन कैसे करें, आगे margdarshan डाल के सर्च करेंगे तो वो सारी वीडियोज़ आपको मिल जाएंगी, तो वो चीज़ें आप देख सकते हैं। आपकी सारी बातें जो है वो बिल्कुल मैं अच्छी तरह बताने की कोशिश कर रही हूँ और पूरी उम्मीद से कह रही हूँ कि आप लोग इससे लाभान्वित होइएगा। और एक चीज़ और कहना चाहती हूँ, और चाहते हैं कि शीघ्र जो है विवाह हो। बहुत सारी बच्चियाँ फ़ोन करती हैं, उनको जो है प्रेम विवाह की बड़ी वो होती है कि उसी से शादी हो जाए, नहीं तो मतलब क्या बोलूँ मैं। तो आप लोग सोलह सोमवार का व्रत करते हुए ये उपाय करिएगा, बाबा चाहेंगे तो आप लोग को मनवांछित पति की प्राप्ति होगी। ये काम आप लोग कर लीजिएगा। जिन बच्चों के सरकारी नौकरी के लिए बहुत प्रयासरत हैं, एक नंबर दो नंबर, मतलब इस तरह से करके बच्चे हट जा रहे हैं, छट जा रहे हैं, उनका नौ, उनकी नौकरी नहीं लग पा रही है, अब वो क्या करें? आप लोग क्या करिएगा कि शिव मंदिर में जाकर सोमवार के दिन से ये उपाय शुरू करना है। आप लोग हाथ में सफ़ेद फूल ले लीजिएगा। ये सफ़ेद सफ़ेद फूल कोई भी हो सकता है, आंकड़े का फूल हो सकता है, मतलब केतकी का छोड़ करके बाकी सारे सफ़ेद फूलों को हाथ में ले लीजिएगा। और ये शिव तांडव स्त्रोत आप चाहे तो पढ़ लीजिएगा, यदि या याद हो तो अति उत्तम। वैसे देखिए आनंद तो तब आता है जब हमें याद हो और हम ये पढ़ करके आंखें बंद कर ऐसे कल्पना करिए कि भगवान भोलेनाथ जो है वो कैलाश पर्वत पे बैठे हैं और हम उनको मंत्र पुष्पांजलि कर रहे हैं। तो ये हाथों में लेकर के जटाटवी गलत जलम प्रवाह पावित स्थले गले वलाय लंबिताम्बुजंग तुंग मालिता, जिनको याद है वो बोलते हुए और बाबा को जो है ये पुष्प चढ़ा देंगे पूरे प्रेम से, दोनों हाथों से आप मंत्र पुष्पांजलि, मंत्र पुष्पांजलि का मतलब कि दोनों हाथों में पुष्प रख के बाबा को समर्पित करिए। आपकी कामना कोई छोटा शिवलिंग नहीं बल्कि कैलाश पर्वत हो, आप ये मानकर समर्पित करिए। दोस्तों सावन के मास में हर बच्चे को नौकरी और रोजगार मिले, मैं पूरा प्रयास कर रही हूँ, पूरी कोशिश कर रही हूँ कि आप सभी का जीवन सुखी हो, संपन्न हो। जो मुझ तक पहुँच पाते हैं उनका भी, और जो नहीं पहुँच पाते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट होने वाली है। देखिए मेरा प्रयास रहता है ना कि यदि मेरी वीडियो से आप सभी में से 10, 20, 25, 50 लोगों को भी फ़ायदा होता है ना, तो मैं खुद को धन्य मानती हूँ कि ऐसा अगर मेरे कारण से कोई मोटिवेट होकर के और ये काम करता है और उसको यदि लाभ होता है तो बाबा की कृपा उससे भी कट के मुझे ज़रूर आएगी और आती भी है। तो बस यही प्रार्थना है, इसलिए बार बार जोर दे करके कह रही हूँ। और आपसे एक चीज़ और कह रही हूँ कि आप जो है चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। पूरे सावन मास आप लोग को इसी तरह की सात्विक जानकारियाँ मिलती रहे, इसके लिए ज़रूरी है चैनल के साथ जुड़े रहना। तो अब चलिए सरकारी नौकरी के लिए कर लीजिएगा। जिनका अपना घर नहीं है वो क्या करेंगे, सावन के सोमवार पर आप क्या करिएगा कि अपने हाथों में मसूर की दाल भर भर करके शिवलिंग पे चढ़ाइएगा। और मसूर की दाल आप हर सोमवार को अपने हाथों से एक एक अंजुली, अंजुली का मतलब दोनों हाथों को चिपका कर जितनी दाल आए वो निकालते रहिए और सावन के अंत में इस दाल का दान करिए। इससे आपके अपने आवास का, अपने घर का, अपने मकान का सपना आपका पूर्ण होगा। अब कर्ज मुक्ति के लिए भी सेम यही उपाय करना है आपको कि आ, मसूर की दाल ले लीजिए, शिवलिंग पर एक मुट्ठी चढ़ाते जाइए और इस दाल को आप घर आकर के अपने घर किसी बर्तन में एक एक जो है उंगली निकालते जाइए। अंत में जब सावन समाप्त हो जाए तो किसी योग्य ब्राह्मण को इसको, वैसे तो नियम ये है, दादाजी का ये उपाय है कि इस, वैसे नियम यह है कि किसी धार्मिक पुस्तक के साथ इसको दान दिया जाए, शिव पुराण के साथ दान दीजिए, कुछ नहीं तो हनुमान चालीसा दस बीस रुपए की खरीद लीजिए, उसके साथ इसको दान दीजिए। दोस्तों विश्वास मानिए आपके अपने घर का सपना पूरा होता है, कर्ज मुक्ति भी धीरे धीरे होने लगती है। धन प्राप्ति के लिए आप क्या करें कि प्रत्येक सोमवार को आप एक कमलगट्टे का बीज ले लें और इस बीज को जल में मिलाकर महादेव को समर्पित करते रहिए। दूसरा और चीज़ है जो आप मिलाकर आप भोलेनाथ को समर्पित कर सकते हैं, काले तिल चढ़ाने से लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। तो काले तिल को जल में मिलाकर के पूरे सावन मास महादेव को अभिषेक करिए, इससे घर में लक्ष्मी आती है, आरोग्य आता है, रोग से मुक्ति आती है। अब उनकी बात कर लेते हैं क्योंकि रोग भी कोई कम समस्या नहीं है। वैसे तो देखिए सबको अपनी अपनी समस्या बहुत बड़ी दिखाई देती है, हमको अपनी, आपको अपनी, सबको अपनी अपनी समस्या बड़ी दिखाई देती है, लेकिन मैं मानती हूँ स्वस्थ शरीर नहीं है तो दुनिया का सब सुख फीका है। तो यदि किसी कारण से आपको दिक्कत है, शरीर स्वस्थ नहीं रहता, लगातार दिक्कतें लगी हुई हैं, कुंडली में मार्केस की दशा चल रही है, बहुत सारे लोगों के कुंडली में मार्केस की दशा चलती चलती है, वो जान ही नहीं पाते कि उनको हुआ क्या है। डॉक्टर भी बोलता है सब ठीक है, लेकिन वो बीमार रहते हैं। यदि आपके साथ इस तरह की कोई दिक्कत है, यदि कोई असाध्य रोग भी है, तो आप क्या करिए कि आप ले लीजिए कुसा और कुसा लेकर के जल के लोटे में मिला लीजिए और इससे महामृत्युंजय मंत्र का जप करते हुए किसी भी शिवालय में लगातार चढ़ाना शुरू करिए। दोस्तों विश्वास से कहती हूँ, विश्वास से कहती हूँ, आप दो महीने में देखिएगा रोग में धीरे धीरे आराम मिलना शुरू हो जाएगा। जो दवाइयाँ आपके ऊपर से जा रही थी, कोई असर नहीं कर रही थी, वो दवाइयाँ आपको लाभ देने लगेंगी। तो ये होता है महादेव का चमत्कार, आप करके देखिएगा। पूरे साल रोना, गिड़गिड़ाना, खिचखिच करने से अच्छा है कि नहीं कर सकते पूरे साल तो कम से कम दो महीने महादेव को दे दीजिए, फिर देखिए आपके जीवन में चमत्कार कैसे आता है। तो चलिए दोस्तों, एक बार आपसे कहना चाहूँगी, वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट बॉक्स में खूब हर हर महादेव लिखिए कि भोलेनाथ तक हमारी आवाज़ पहुंच सके। तो चलिए मिलती हूँ इस तरह के वीडियो के साथ। धन्यवाद।